पूरे उत्तर प्रदेश में नगर निकाय चुनाव में कमल का फूल खिल रहा है। सपा, बसपा, कांग्रेस के जो स्टार प्रचारक हैं वो मैदान में कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं। उनको पहले से ही इस बात का अंदाज़ा है कि जनता ने मन बनाया है कमल खिलाने का। और उत्तर प्रदेश में जो विपक्ष में राजनीतिक दल हैं, नेता हैं, प्रत्याशी हैं, वो उनके पास जनहित के लिए कोई मुद्दा नहीं है, विकास उनकी प्राथमिकता नहीं है, सुशासन में उनका विश्वास नहीं है। उनके उद्देश्य स्पष्ट हैं कि वो भ्रष्टाचार चाहते हैं, अपराध चाहते हैं, माफियाओं को बढ़ावा देना चाहते हैं, जो उत्तर प्रदेश की जनता नकार चुकी है।
मौर्य जी, आप विकास की बात करते हैं, स्मार्ट सिटी की बात करते हैं और विपक्ष सड़क, पानी, बिजली की बात करता है, जबकि जनता कहती है कि इसका अभाव दिख ही नहीं रहा है। क्या कहेंगे आप?
देखिए, मैं यही तो कह ही रहा हूं कि जनता कार्यकर्ता बन करके भाजपा का कमल खिला रही है। और काशी में चूंकि मैं खड़ा हूं माननीय प्रधानमंत्री जी के संसदीय क्षेत्र में, यहाँ तो जैसे काशी भाजपा की और भाजपा काशी की हो गई।
सर सर राम राम मंदिर राम मंदिर को लेकर के बड़ा बयान आया है। अगले साल बाईस जनवरी को राम मंदिर निर्माण।
देखिए, मैं तो श्री राम जन्मभूमि आंदोलन का सिपाही हूँ, मेरे लिए इससे अधिक खुशी की कोई दूसरी बात नहीं हो सकती। बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस का इंतज़ार मुझे भी है, पूरे देश को है, देश के हर राम भक्त को।
Sir sir B J P Samajwadi party से सेंधमारी इस तरह की काफी।
समाजवादी पार्टी में भाजपा सेंधमारी नहीं कर रही है, बल्कि सपा, बसपा, कांग्रेस में भगदड़ मची है।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।